आपने जो बात मैंने कल प्रजातंत्र के मंदर में मंदिर के अंदर और सब के सामने मैंने तो गहाँ कि आज पिछले एक महा में जब से विधान सभा चुनाओं और लोकसभा चुनाओं की सरगमी की शुरुवात हुई है तब से हम लोग सदन के अंदर और सदन के बाहर नामायन और महाभारत का संदर बहुत सुना है भगवान राम और रावन का संदर बहुत सुन रहे हैं जनेयो धारियों की बहुत बात हो रही है मंदिर की परिक्रमा का परियटन का सत्र की शुरुवात हो चुकी है यग्य बहुत आयोजित किये जाए कोई राजनितिक दल पहली बार अपने मैनिफेस्टों में राम वन गमन पत की घोशना कर रहे है पर मैं माता हूं कि देश की जनता सब कुछ जानता है और इनके मुखोटे जनता ही उतारी है और जो एक सो चालीस करोड देश की जनता की आशा है आपके और हमारे कई पीडियों पहली की आशा और सपना रहा मर्यादापुर्शोत्म भगवान राम का मंदर अयोध्या में प्रधान मंत्री नरेंद मोगी जी के द्वारा ही अगले वर्ष के शुरुआत में उसका उद्धाटर रहा है तो यह जो कुनबा बना है सत्ता की लालच की यह जो कुनबा बना है जो अधिरंजन चौदरी जी ने स्वैम अपने इंटर्व्यू में कहा है कि मोदी शाह के जगरनौट को रोकने के लिए मैं उनको कहना चाहता हूं जो कल संसल में मैंने कहा है कि यह प्रधान मंत्री मोदी जी परामिच्षाह जी का जगरनौट नहीं है यही तो कठनाई है कॉंग्रिस यह देश की जनता की लहर है और इस लहर के सामने यह कुनबा जो सत्ता के लालज के साथ इखटे हुए है जिनके आत्मा में विरोध है और जैसे मैंने कल सदन में कहा कि जिनके दिल नहीं मिलते हैं उनके दल मिल रहे हैं दूद का दूद और पानी की पानी देश की जनता 2014 में करके खारती जनता पार्टी की प्रचंड वहुमत तीसरी बार प्रधानमन्प्री नजिंद मोधी जी की नेत्रित में स्ताफित नहीं गोविन सींग गोविन सींग के गड़ में सर्कार को अपनी सोच सलामत है गोविन सींग जी एक वरिष नेता है उनको अपनी सोच सलामत जनता अपनी निर्ने लेगी जनता का निर्ने चुनाव में सपश्ट